मोदी सरकार ने पिछले दिनों यानी 14 जून को आनन फानन में एक फैसला लिया, जो आज पूरे देश में उसके विरोध का कारण बन गया है। ये भी कह सकते हैं कि मोदी सरकार की गले की फांस बन गया है। जाहिर है आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस फैसले की बात कर रही हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Agnipath Scheme की, जिस पर पूरे देश में बवाल मच गया है। युवाओं ने केंद्र सरकार की इस योजना के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जगह-जगह प्रदर्शन हो रहे हैं, आंदोलन हो रहे हैं। ऐसे में युवाओं को विपक्ष का साथ तो मिल ही गया है, लेकिन इससे भी बड़ी हैरानी की बात यह है कि सरकार के अपने ही इस स्कीम का समर्थन करते नजर नहीं आ रहे हैं। और जब से ये स्कीम आई है तब से बीजेपी के सहयोगियों की तरफ से ऐसे कई बयान सामने आ चुके हैं। तो Agnipath Scheme के मुद्दे पर कैसे अलग थलग पड़ गई है भारतीय जनता पार्टी, इसका क्या हो सकता है असर, क्या सहयोगी छोड़ देंगे बीजेपी का साथ? इन सभी सवालों के जवाब के साथ मैं अंशिता श्रीवास्तव हाजिर हूं स्पेशल रिपोर्ट के साथ। स्वागत है आप सभी का। चलिए बढ़ते हैं आगे। दोस्तों, 14 जून को केंद्र सरकार ने बड़े उत्साह के साथ Agnipath yojana का ऐलान किया था। सरकार को लगा था कि उसने मास्टर स्ट्रोक चल दिया है, लेकिन उसका ये दाव उल्टा पड़ गया है और पूरे देश में बवाल हो गया है, क्योंकि इस स्कीम में युवाओं को अपना भविष्य अंधकार में दिख रहा है। युवा लगातार इस स्कीम को रद्द करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार अपने पर अड़ी हुई है और उसने साफ कर दिया है कि ये स्कीम वापस नहीं होगी। ऐसे में युवाओं का गुस्सा बढ़ना तो लाजमी है। जिसके बाद Agnipath yojana के खिलाफ सेना में नौकरी की कोशिश कर रहे अभ्यर्थियों ने भारत बंद बुलाया और इस भारत बंद का असर बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल सहित पूरे देश में दिखाई दिया। हालाँकि जब सरकार ने इस स्कीम का ऐलान किया था तो उसने सोचा भी नहीं होगा कि इस स्कीम पर सरकार इस कदर घिर जाएगी कि जिन युवाओं के भरोसे बीजेपी आज सत्ता पर बैठी है वो ही युवा आज सड़कों पर उतर जाएँगे। ये एक झटका तो लगा ही था कि अब इस स्कीम पर बीजेपी के अपने ही उसे झटका दे रहे हैं और Agnipath yojana का समर्थन नहीं कर रहे हैं। पहले बीजेपी सांसद वरुण गांधी और फिर जेडीयू सभी ने इस स्कीम से किनारा कर लिया और इस बात के संकेत दिए कि वो इस स्कीम का समर्थन नहीं करते। खासकर बिहार एनडीए में सहयोगी जेडीयू और बीजेपी में अब इस स्कीम के चलते तकरार देखने को मिल रही है। हालाँकि लंबे समय से दोनों के बीच खटपट चल रही है और दावा किया जा रहा है कि दोनों ही दलों के बीच कभी भी टूट हो सकती है। अब इसी बीच इस मुद्दे पर भी दोनों के मतभेदों ने संकेत दिए हैं कि दोनों के बीच कुछ ठीक नहीं है। दरअसल बिहार में हुए आंदोलन के दौरान दोनों दलों के बीच तकरार का सिलसिला एक बार फिर तेज हो गया है, जब बिहार बीजेपी नेताओं पर हमले हुए। गौरतलब है कि Agnipath Scheme के चलते बीजेपी ही युवाओं के निशाने पर आ गई है, जिसके बाद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने ऐसा आरोप लगा दिया कि बिहार की सियासत गर्मा गई। दरअसल प्रदेश अध्यक्ष ने यह कह दिया कि राज्य में पार्टी कार्यालयों पर हमले होते रहे और पुलिस मूक दर्शक बनी रही। संजय जायसवाल ने भले ही किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन उनका आरोप एक तरह से नीतीश कुमार पर ही था और जैसा कि उम्मीद थी, इस पर पलटवार भी जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने ही किया और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के मानसिक संतुलन पर सवाल उठा दिया।
जाहिर है, इस तरह के बयानों से बिहार में भाजपा और जेडीयू के बीच माहौल गर्म हो गया है। बिहार में इस समय नेताओं की जुबान आग उगल रही है। जेडीयू संसदीय बोर्ड के सदस्य उपेंद्र कुशवाहा तो बीजेपी अध्यक्ष की बातों को सीरियसली लेने को ही तैयार नहीं है। कुशवाहा का दावा है कि बीजेपी अध्यक्ष क्या कहते हैं, ये बात कोई गंभीरता से नहीं लेता, तो हम उन्हें गंभीरता से क्यों लें, वो कुछ भी बोलते रहते हैं। उन्होंने क्या कहा इसका जवाब देना भी हम लोग सही नहीं समझते। दूसरी ओर संजय जायसवाल का सवाल है कि जब बिहार में गठबंधन की सरकार है तो निशाना बीजेपी नेताओं और बीजेपी दफ्तरों को ही क्यों बनाया जा रहा है और पुलिस बीजेपी नेताओं को निशाना बनाने वाले लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रही है। बीजेपी अध्यक्ष के बयान का जवाब जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह ने फिर दिया कि नीतीश कुमार सरकार चलाने में सक्षम है। बीजेपी अध्यक्ष पुलिस प्रशासन पर अनर्गल आरोप लगा रहे हैं। उन्हें प्रशासन से नहीं बल्कि प्रदर्शनकारियों से पूछना चाहिए कि वो बीजेपी को टारगेट क्यों कर रहे हैं। जिस Agnipath yojana को लेकर बवाल मचा है उस बारे में जायसवाल लोगों को समझाएं, जेडीयू को शिक्षा ना दें। केंद्र सरकार ने यह फैसला जेडीयू से पूछकर नहीं लिया था। इस बीच बिहार बीजेपी अध्यक्ष दोनों डिप्टी सीएम सहित बीजेपी के 10 नेताओं को केंद्रीय सुरक्षा दी गई है, जिस पर तंज कसते हुए जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा कि बीजेपी नेताओं को सुरक्षा की जरूरत क्यों पड़ गई, ये वो ही बता सकते हैं। अभी सबसे बड़ा सुरक्षा का मसला युवाओं का भविष्य है। इन सब के बीच संघ ने भी संकेत दे दिए कि बिहार में बीजेपी जेडीयू के बीच अब रिश्ते सामान्य नहीं होंगे, ये कभी भी टूट सकते हैं। जिसके बाद संघ के मुखपत्र ऑर्गेनाइजर के निशाने पर नीतीश कुमार आ गए हैं। ऑर्गेनाइजर में नीतीश कुमार के खिलाफ बड़े-बड़े लेख छप रहे हैं। नीतीश सरकार के पिछले 17 साल के कार्यकाल को पूरी तरह विफल बताया जा रहा है। आंकड़ों को सामने रखकर बताया जा रहा है कि नीतीश कुमार से बिहार संभल नहीं रहा है। फिर चाहे वो शिक्षा, स्वास्थ्य, आर्थिक विकास का क्षेत्र हो या कानून व्यवस्था, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और पलायन का, विकास के तकरीबन सभी मोर्चों पर संघ नीतीश कुमार को कटघरे में खड़ा कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ Agneepath yojana के खिलाफ देश भर में हो रहे विरोध प्रदर्शन के बीच भाजपा की सहयोगी जेडीयू के सुर भी थोड़े अलग नजर आ रहे हैं। जेडीयू के नेता और राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी ने कहा कि उनकी पार्टी इस योजना के विरोध में तो नहीं है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि इस योजना पर फिर से विचार किया जाए। अब भले ही जेडीयू खुलकर इस योजना का विरोध नहीं कर रही, लेकिन उसके बयान और प्रतिक्रिया इसी तरफ इशारा कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से बिहार में पिछले दिनों आंदोलन हुआ उस पर जेडीयू चुप्पी साधे रही। हालाँकि जिस तरह से दूसरे दल युवाओं का खुलकर समर्थन कर रहे हैं, आरजेडी और कांग्रेस सरकार के खिलाफ सड़क पर उतरकर हल्ला बोल कर रहे हैं, उस तरह से जेडीयू खुलकर तो सामने नहीं आ रही है, लेकिन युवाओं के प्रदर्शन का विरोध भी नहीं कर रही है, जो इस बात की तरफ इशारा करती है कि जेडीयू केंद्र सरकार की इस स्कीम से सहमत नहीं है। वहीं जेडीयू ने केंद्र सरकार की Agnipath Scheme से अपना पल्ला झाड़ते हुए तंज भी कसा।
जेडीयू ने कहा कि Agneepath Scheme पर हमसे राय नहीं ली गई। अब जेडीयू के ये बयान बताते हैं कि इस स्कीम पर दोनों के बीच अनबन फिर शुरू हो गई है। वहीं जेडीयू से पहले बीजेपी सांसद वरुण गांधी भी इस स्कीम पर सरकार का साथ देते नजर नहीं आए हैं। इन दिनों उन्होंने भारत सरकार की Agneepath Scheme के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है और रोज एक ट्वीट कर रहे हैं। जब एक नौजवान का सपना मरता है तो पूरे देश का सपना मरता है। क्या चार साल के पश्चात अग्निवीरों का सम्मानजनक पुनर्वास होगा? मेरा मानना है कि जब तक समाज के आखिरी व्यक्ति की आवाज ना सुनी जाए तब तक कोई भी कानून का निर्माण ना हो। इससे पहले बीजेपी सांसद वरुण गांधी ने भाजपा नेता कैलाश विजयवर्गीय के बयान को लेकर तीखा हमला बोला था। कैलाश विजयवर्गीय ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अग्निवीरों को सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी देने की बात कही थी। वरुण गांधी ने लिखा था कि जिस महान सेना की वीर गाथाएं कह सकने में समूचा शब्दकोश असमर्थ हो, जिनके पराक्रम का डंका समस्त विश्व में गुंजायमान हो, उस भारतीय सैनिक को किसी राजनीतिक दफ्तर की चौकीदारी करने का न्योता उसे देने वाले को ही मुबारक। भारतीय सेना मां भारती की सेवा का माध्यम है, महज एक नौकरी नहीं। यानी जिस स्कीम को केंद्र सरकार अपना मास्टर स्ट्रोक समझ रही थी, उसका वो दाव बिल्कुल उल्टा पड़ गया है और सरकार विपक्ष और युवाओं के साथ ही अपनों के ही निशाने पर आ गई है, जिसे देखकर कहा जा सकता है कि सरकार अलग थलग पड़ गई है। तो आज की इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।